देखिए 6.7 क्या कह रहा है, फिर हम बता रहे हैं कि आप बहुत जल्दी क्वेश्चन के स्टार्टिंग से फुल स्टॉप तक ना पहुंचा करिए, मतलब ये भी नहीं कि बैठे हैं बोले हम पहुंचेंगे नहीं, मतलब ध्यान से पढ़िएगा गिवन क्या है, सुनिए ध्यान से। लिखा है a horizontal straight wire of 10 metre long, क्या दिया है, एल गिवन। अपने आप क्वेश्चन बोलने लगता है, आप लिखना शुरू करोगे क्वेश्चन डर जाएगा कि इसका मतलब ये, वैसे शेर आ जाए और तरिया ले उसको तो बाप तेरी तो ऐसी तैसी मारो, तो शेर डर जाएगा ना, नहीं डरेगा, नहीं आप मतलब नहीं डर तो जाएगा एक बार, अगर आप एक बार उसको ये तो लगेगा कि कुछ तो गड़बड़ है भाई, ये हमको दौड़ा रहा है। तो अब भाई प्रश्न ये, अब शेर सामने है तो अगर नहीं दौड़ोगे तभी मारेगा और दौड़ोगे तभी मारेगा, तो बेहतर है उसको दौड़ा लिया जाए, तो हो सकता है डर ही जाए, क्या दिक्कत है। और horizontal straight wire 10 metre long ex extending from east to west, मतलब हो ये रहा है ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, तो ये रॉड ईस्ट से वेस्ट तरफ ये ऐसे लंबा है, वेस्ट से ईस्ट भी हो सकता है, लेकिन फिलहाल ऐसा लिखा हुआ है, ठीक है। नहीं एक्सटेंडिंग, ये मतलब ऐसे फैल रहा है, रॉड जा रहा है, नहीं जा नहीं रहा है, क्या बता रहा हूँ, मतलब ये ईस्ट से वेस्ट है बस। अब एक्सटेंडिंग है तो कंफ्यूज कर दिया उन्होंने। अरे एक रॉड है ईस्ट से वेस्ट में रखा हुआ है, एक्सटेंडिंग क्या होता है, ठीक है। और कहते हैं it is falling with fifty metre, five है क्या, फाइव मीटर पर सेकेंड, यानी वो किस स्पीड से गिर रहा है, फाइव मीटर पर सेकेंड की स्पीड से गिर रहा है। To the horizontal at right angle to the horizontal component of earth magnetic field. Earth magnetic field का जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है, पहले वैल्यू लिखो फिर समझाते हैं। हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है वह zero point three zero, zero point three zero into ten power minus four weber per metre square. इसकी यूनिट एक ये भी होती है, फाइव बराबर बी ए होता है ना, तो बी बराबर फाइव अपान ए होता है, तो वहां से आई है वेबर पर मीटर स्क्वायर। तो पहला आपसे ये पूछ रहा है कि what is the instantaneous value of the EMF induced in the wire. Instantaneous पहले तो समझ लीजिए, इसके बाद बात करते हैं। इधर देखिए, आप चूंकि थ्री डी डायग्राम समझना है, east west north south, rod east से वेस्ट में रखा हुआ है और मैग्नेटिक फील्ड नॉर्थ से साउथ में है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है ना, तो रॉड जब ऐसे गिर रही है और ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है तो इस लाइंस को कट करेगा नहीं करेगा, यानी ये रॉड इस हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट को कट करता हुआ जा रहा है, नहीं समझे।
तो यानी कि जब, अच्छा, जब कोई रॉड मैग्नेटिक फील्ड को कट करता हुआ जाता है तो रॉड के एंड्स के बीच में एक पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप हो जाता है, हो जाता है ना। क्या बताया गया था बवाल? तो वही कह रहे हैं कि आप इंस्टेंटेनियस ईएमएफ निकालिए, तो यानी कि आपको ई निकालना है। बवाल, बवाल, बा कौन सा? हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, ठीक है, बस हो गया। ये कितना है? Zero point three zero into ten power minus four, V बोले तो फाइव, एल बोले तो टेन, कितना आएगा? फिफ्टी आएगा। Fifty into zero point three zero into ten power minus four आएगा पाँच या पंद्रह सौ, यहाँ पर आएगा into ten power minus four, तो one point five into ten power कितना आएगा? माइनस का, पक्का माइनस का थ्री होगा। ये तरीका ना हो तो बता दें कैसे हुआ है, नहीं फिर भी देख लो, गलत बोल गए ना। Fifty into ten power minus four था, यहाँ वन पॉइंट फाइव लाने के लिए क्या करना पड़ेगा? टेन से डिवाइड करना पड़ेगा, तो उसको बैलेंस करने के लिए तो इसकी वैल्यू क्या हो गई? वन पॉइंट फाइव, और ये टेन की पावर वन क्या होगा? ऐड हो जाएगा। तो ऐसे ही एग्जाम में करोगे बार बार डिवाइड मल्टीप्लाई, तो यानी कि one point five into ten power minus three unit क्या होगी? किलोग्राम वोल्ट। बिना यूनिट के आपका नंबर आंसर का कट कर दिया जाएगा, ठीक है, नोट करिए। सेकेंड पार्ट में कह रहा है कि what is the direction of the EMF, यानी ईएमएफ की डायरेक्शन क्या होगी। तो इसमें फ्लेमिंग का कौन सा नियम लगेगा? राइट हैंड रूल लगाओ जरा। राइट हैंड रूल क्या होता है? ये राइट हैंड है ना, तो ये किसको इंडिकेट करता है? मोशन ऑफ द कंडक्टर, जो कि नीचे की तरफ आ रहा है, ठीक है। ये होता है, देखो लेफ्ट हैंड में हमने एफ, एफ बी आई पढ़ा है, एफ बी आई, तो हमने कहा एफ को आप एफ वी मान लो और बी को बी रहने दो, तो ये आपका मोशन ऑफ द कंडक्टर है और ये मैग्नेटिक फील्ड है और ये उंगली इधर जा रही है ना। अरे भाई देखिए, ये नॉर्थ साउथ था, आगे नॉर्थ था ना, तो हमारी उंगली नॉर्थ तरफ जा रही है और ये अंगूठा किधर है? नीचे की तरफ, ठीक है। ये उंगली इधर की तरफ जा रही है ना। अरे हमारी उंगली देखो तो अपनी उंगली का है देख रहे हो, हैं? एक मिनट, ये ईस्ट से वेस्ट है, तो क्या ये वाली उंगली इस डायरेक्शन में हमारी है इधर? अरे यार हमारी उंगली देखो तो अपनी उंगली देख लो, पहले हमारी देख लो फिर तुम्हारी हम देख लेंगे। हमारी उंगली देखो पहले, अरे तो अपना हाथ अब टेढ़ा नहीं कर दोगे। ये, ये मैग्नेटिक फील्ड में है, फिक्स कर दिया हमने, ठीक है, ये अब इस परपेंडिकुलर है, ये मैग्नेटिक फील्ड है, ये वी है, इसको फिक्स करके वी को नीचे कर दिया। अब ये उंगली किधर की तरफ है? इधर जा रही है ना, इधर मतलब वेस्ट ईस्ट की तरफ, तो वेस्ट टू ईस्ट हो जाएगा ना, वेस्ट टू ईस्ट नहीं हो जाएगा।
ईस्ट टू वेस्ट होगा करंट इधर आ रहा है ना ईस्ट से वेस्ट।
हम्म, करंट की बात मैं नहीं कर रहा, ये हाँ करंट वेस्ट टू ईस्ट होगी। देखो पहले कह क्या रहे हैं वो आपसे कह रहे हैं ईएमएफ की डायरेक्शन क्या होगी, मतलब ईएमएफ डायरेक्शन क्या होता है। ईएमएफ का मतलब ये होता है कि ये देखिए करंट हमने इधर बताया ना, इसका मतलब क्या होता है कि यहाँ पर करंट इधर, वोल्टेज इधर से इधर है ना, यानी ये हाई से लो की तरफ जा रहा है ना, ये हाई और ये लो, उधर करंट जा रही है। अब तुम हाथ टेढ़ा कर दो
करंट हो गया, आपने इधर बताया था, इधर
तो उधर ही तो करंट है, उधर ही ईएमएफ है।
इधर ईस्ट होगा, इधर वेस्ट होगा।
अरे यार अब उंगली कैसे हम बताएँ, ये उंगली किधर की तरफ है, ईस्ट से वेस्ट तरफ है ना, पक्का। अब देखो ये किधर है, भले रुको रुको रुको, नहीं आप हमारी उंगली का डायरेक्शन देखिए, हमने ये ईस्ट वेस्ट माना है, ये नॉर्थ साउथ माना है, हमने जैसे माना उसे देखो, ये नॉर्थ साउथ माना है ना, और ये ईस्ट वेस्ट माना है, तभी तो रॉड ऐसे गिर रही थी नीचे, ये ईस्ट से वेस्ट फैली हुई थी, ठीक है, ऐसे रॉड गिर रही थी।
सर ये ईस्ट वेस्ट होगा इधर।
अब हमने ये मैग्नेटिक फील्ड तरफ कर दिया है, ये मैग्नेटिक फील्ड है, ये उंगली अभी ईस्ट से वेस्ट तरफ है, वेस्ट तरफ है ना, एक वहीं वहीं रुकिएगा, ये अंगूठा किधर है, ऊपर तरफ है। अब हम इस अंगूठे को नीचे करेंगे तो हमारी उंगली किधर चली जाएगी, उल्टा चली चली जाएगी। अभी समझ में आ गया कि नहीं समझ में आया? अब हमारी छोटी उंगली है, तुम्हारी लंबी तो थोड़ा ज़्यादा डायरेक्शन दिखाई पड़ती।
सर वेस्ट इधर का है।
अब ये हमारी मर्जी भैया, ईस्ट इधर होता है, वेस्ट इधर होता है। अब मानने वाली बात, जब मान रहे हैं तो इस बात मानो। देखो ठीक है, इसको लगा लीजिएगा। और कोई पार्ट है एक, अच्छा, which end of the wire has the higher electrical potential, तो हायर इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल वैसे वेस्ट वेस्ट की तरफ है ना, वेस्ट से ईस्ट हमने माना तो वेस्ट हायर होगा, और वो एक्चुअली मैंने करंट से ही उसको निकाला था पहले, ठीक है। तो ये आपका है 6.7।